सो हेलो गाइस, तो आपको पता है इस सीरीज में 2023 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हम लोग रिवीजन कर रहे हैं और ये हमारा सितंबर महीना स्टार्ट हो चुका है आज से। अभी दिसंबर, उसके बाद नवंबर, उसके बाद अक्टूबर हम लोग खत्म कर चुके हैं। प्लेलिस्ट मैंने बना दिया, नहीं देखा तो देख लेना। स्टार्टिंग में भी जनवरी से लेकर अप्रैल तक हम पढ़ चुके हैं, तो अभी ये सितंबर स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलो फिर शुरू करते हैं। इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस राज्य के चोकुआ चावल को जीआई टैग दिया गया, जिसे जादू चावल भी कहते हैं, तो आंसर होगा असम। असम का है ये चोकुआ चावल। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किसने नभ मित्र का निर्माण किया है, तो आंसर होगा इसरो ने किया है। अब आप पूछो कि नभ मित्र है क्या, तो ये मछुआरों की सुरक्षा के लिए है। जैसे कि मछुआरे समुद्र के अंदर चले गए मछली पकड़ने के लिए और मौसम खराब हो गया या कुछ और दिक्कत आ गई, तो यहाँ पे जो अधिकारी बैठे हुए हैं वो उनको सूचना दे पाएंगे, मैसेज दे पाएंगे, अलर्ट मैसेजेस दे पाएंगे कि भैया फटाफट आ जाओ, ये दिक्कत हो गई, वो दिक्कत हो गई। तो कम्युनिकेशन का काम करेगा एक तरह से आप कह सकते हो। ये नभमित्र है जिसका निर्माण किया है इसरो ने। इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ है, 10वें नंबर के हैं और मुख्यालय बंगलुरु में आपको मिलेगा। फिर आपसे पूछ रहे अभी योगी आदित्यनाथ ने कन्या सुमंगला राशि को पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर कितने करने की घोषणा की थी, तो आंसर होगा पच्चीस हजार रुपए। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और इन्होंने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत लाभार्थियों को दी जाने वाली राशि को पंद्रह हजार रुपए से बढ़ा के पच्चीस हजार रुपए कर दिया। अब ये योजना भी इंपॉर्टेंट हो गई आपके लिए, मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना। एक तो उत्तर प्रदेश की है, ये प्रश्न हो गया। कब शुरू की गई थी, तो पच्चीस अक्टूबर दो हजार उन्नीस को। कम से कम जो उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट हैं वो तो इसको याद रखेंगे। लखनऊ यूपी से इसको शुरू किया गया था। और उद्देश्य क्या है इस योजना क्या क्या होता है इसमें, तो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की बेटियों को जन्म से लेकर ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता इसमें दी जाती है। और इसी तरह से आपको याद होगा मध्य प्रदेश ने जो लाडली बहना योजना शुरू की थी उसमें भी जो आर्थिक सहायता दी जाती थी महिलाओं को हर महीने हजार रुपए, उसे बढ़ा के साढ़े बारह सौ रुपए कर दिया था। और एक और आपको याद होगा गुजरात सरकार ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत जो बीमा कवर राशि है उसको पांच लाख रुपए से बढ़ा के दस लाख रुपए कर दिया था। और राजस्थान में जो चिरंजीवी योजना चला करती थी उसमें जो बीमा राशि है उसको भी बढ़ा के आ, कितना कर दिया गया था, पच्चीस लाख रुपए। अब आप कहोगे मैंने ऐसे क्यों बोला चला करती थी, क्योंकि अब वहां पे कांग्रेस की सरकार नहीं है, अशोक गहलोत की सरकार नहीं है, अब तो भजन लाल शर्मा आ गए। तो चलती तो अभी भी है लेकिन इसे आयुष्मान भारत योजना में शामिल कर लिया गया, उसमें मर्ज कर दिया गया है, यूं आप समझो चलती तो अभी भी है। फिर अगला प्रश्न है अभी किस बैंक ने ग्राहकों के लिए इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट लॉन्च किया, तो आंसर होगा एक्सिस बैंक ने। तो एक तरह का नया सेविंग अकाउंट है ये जिसका नाम इन्होंने रखा है इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट। ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड अकाउंट होगा, मतलब इस अकाउंट को लेने के लिए कुछ पे करना पड़ेगा आपको मंथली या ईयरली, और उसमें काफी सारी फैसिलिटीज ये आपको देंगे। जैसे कि हमारे नॉर्मल बैंकों में होता है ना सेविंग अकाउंट में भैया मिनिमम दस हजार तो रखना ही पड़ेगा वरना पेनल्टी लगना चालू हो जाएगी। तो ये फैसिलिटी वहाँ पे होगी, आप चाहे एक रुपया रखो, चाहे दो रुपये रखो, चाहे दो लाख रखो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे हमारे एटीएम में होता है ना कि पांच बार से ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हैं, तीन बार से ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, तो वो भी टेंशन नहीं है, कितनी बार भी एटीएम से पैसे निकालो कोई मिनिमम लिमिट नहीं है। तो मतलब ये सारी फैसिलिटीज इसमें दी जाएंगी। एक्सिस बैंक की बात करते हैं तो स्थापना हुई थी 1993 में, हेडक्वार्टर मुंबई में है, एमडी सीईओ इसके अमिताभ चौधरी हैं और टैगलाइन होती है बढ़ती का नाम जिंदगी। कुछ और भी मैं आपको रिविजन कराऊं बैंकों से ही संबंधित Current Affairs, तो अभी यस बैंक ने आयरिस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। केनरा बैंक आपको याद होगा, यूपीआई इंटरऑपरेबल डिजिटल रुपया मोबाइल एप्लीकेशन को इसने लॉन्च किया था। और इंडियन बैंक की बात करें तो डिजिटल सेवाओं के लिए इंडियन बैंक ने प्रोजेक्ट वेव नाम से एक नई पहल शुरू की थी। ये अच्छा प्रश्न है कि अभी रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी थी, सबको पता है वैसे तो, और जया वर्मा सिन्हा इसका आंसर होगा। ये इस पद पर आने वाली पहली महिला है, इसलिए प्रश्न इंपॉर्टेंट है। इन्होंने किनका स्थान लिया था, अगर ये प्रश्न आ जाएगा तो अनिल कुमार लाहोटी का स्थान लिया था। और आपने Daily Current Affairs वाली क्लास में पढ़ा था अनिल कुमार लाहोटी, अभी इनको अपॉइंट किया गया है 2024 में, शायद फरवरी में ही हमने पढ़ा था। चलो मैं नहीं बताऊंगा आपको, इससे मुझे ये मालूम चलेगा कि Daily Current Affairs वाली क्लास आप कितना अच्छे से लेते हो, और क्योंकि इनका अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट है तो आप बताओ ये भी क्या बने थे। बाकी गंजी कमला वीराव फसाई के सीईओ बने, Santosh Kumar Yadav National Highways Authority of India के अध्यक्ष बने और प्रवीण सूद सीबीआई डायरेक्टर है। फिर आपसे पूछ रहे हैं नागरिक उड्डयन मंत्री ने अभी उत्केला हवाई अड्डे का उद्घाटन किया, किस राज्य में है ये हवाई अड्डा? तो उड़ीसा में है, मैंने आपको रिवाइज कराया है कई बार। और वैसे नागरिक उड्डयन मंत्री, एविएशन मंत्री कौन है हमारे? ज्योतिरादित्य सिंधिया। साथ में याद रखना इनके पास स्टील मंत्रालय भी है। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी स्वराज ट्रैक्टर्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए, तो आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी। ये आपको पता है चेन्नई सुपर किंग जो आईपीएल टीम है उसके कप्तान है। 2023 का जो आईपीएल इवेंट था वो इसी ने जीता था, पांचवी बार मुंबई इंडियंस की बराबरी कर ली है। तो स्वराज ट्रैक्टर के ये बने। फिर आपने पढ़ा होगा SBI State Bank of India के ये बने थे। चलो आप बताओ और किस किस के ये अभी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? दो तो मैंने आपको बता दिए, स्वराज ट्रैक्टर और एसबीआई, दो के आप बताओ। अच्छा, ट्रैक्टर से एक और क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। भारत का पहला स्वदेशी ई ट्रैक्टर लॉन्च किया गया था जिसका नाम क्या है? C S I R prime E T eleven, ये याद रखना इसको। अगला प्रश्न क्या है? अच्छा प्रश्न है, किस भारतीय ने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 को जीता? तो आंसर होगा रवि कन्नन। ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है, याद रखना, इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। इस बार इसका ये sixty five sixty fifth number का संस्करण था। चार एशियाई लोगों को दिया गया था वैसे तो ये, लेकिन उसमें से जो भारतीय हैं वो नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, रवि कन्नन। रवि कन्नन ये कैंसर रोग विशेषज्ञ हैं और असम में इनका एक कैंसर अस्पताल भी है।
अगला प्रश्न है, हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं पीयूष गोयल जी, इन्होंने कहां पर भारत के पहले वित्त मंत्री की प्रतिमा का अनावरण किया था? तो तमिलनाडु में। हमारे केंद्रीय कपड़ा मंत्री हैं ये पीयूष गोयल जी, जिन्होंने अभी तमिलनाडु के कोयम्बटूर में भारत के पहले वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर, उनकी प्रतिमा का अनावरण किया था। हमारे पहले वित्त मंत्री कौन है? आर के षणमुखम चेट्टी हैं, ये भी याद रखना। ये 1947 से लेकर 1949 तक स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर रहे थे। तो यहाँ पे इस Current Affairs के प्रश्न के साथ एक स्टैटिक प्रश्न भी आपका कवर हो जाता है। फिर अगला प्रश्न क्या है, अभी दिसंबर 2023 में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की इक्यासीवीं पूर्ण बैठक की मेजबानी किया कर चुका है? क्योंकि दिसंबर तो हो चुका है, तो आंसर होगा भारत। तो याद रखना, अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की इक्यासीवीं पूर्ण बैठक का आयोजन हुआ ये भारत में, भारत में भी कहा, मुंबई में हुआ था अभी दिसंबर 2023 में ही। और कपास यानी कि कॉटन, आप जानते हो एक डे होता है विश्व कपास दिवस, वर्ल्ड कॉटन डे, सात अक्टूबर को होता है। और कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी कौन बनाए गए थे? अभी ललित कुमार गुप्ता बनाए गए थे 2023 में ही। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखो कि अभी किस राज्य ने गृह लक्ष्मी योजना शुरू की थी? तो आंसर होगा कर्नाटक ने। कर्नाटक में ये जो गृह लक्ष्मी योजना है ना, इसमें क्या होता है, परिवार की महिला मुखिया को दो हजार रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। उद्देश्य है महिलाओं को सशक्त करना। मैं को ऐसा लग रहा है कि ये गृह लक्ष्मी योजना कहीं और भी चलती है। मैं ये आपसे जानना चाहता हूँ चलती है या नहीं चलती है, और चलती है तो किस राज्य में चलती है। मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ प्रश्न। देखिए किस किस को पता है, बाकी तो मैं तो आपको बताऊंगा इसे आगे क्वेश्चन में। ये जो बीच बीच में मैं आपसे प्रश्न पूछता हूँ ना, इससे आपका एक सेल्फ एनालिसिस होगा। भाई आप जो भी ये क्लास अटेंड कर रहे हैं रिवीजन वाली, ये मान के चलें कि आप पढ़ाई के प्रति बहुत सीरियस स्टूडेंट हैं, क्योंकि नाम मात्र स्टूडेंट ही इस क्लास को अटेंड करते हैं, सभी बच्चे नहीं करते। पता सबको है कि रिवीजन बहुत जरूरी होता है, लेकिन फिर भी जो सिंसियर है, जिनको पता है कि अगर एग्जाम में एक नंबर का भी प्रश्न गलत हो गया आते हुए भी, और एक नंबर से सिलेक्शन रह गया, तो जीवन भर फिर वो दुख देगा हमें जब तक हमारा सिलेक्शन नहीं हो जाता। अगर दस मार्क्स से स्टूडेंट रह जाता है एग्जाम में, फेल हो जाता है, तो इतना दुख नहीं होता जितना एक मार्क्स से फेल होने पे दुख होता है। तो इसलिए रिवीजन बहुत जरूरी होता है। भाई आप पढ़ ही नहीं रहे हो तो फिर तो कोई बात नहीं कि पढ़े ही नहीं तो फिर तो क्या मतलब है, लेकिन हम उसके लिए टाइम दे रहे हैं, पढ़ लिए और फिर भी जानबूझ करके उसका रिवीजन नहीं कर रहे हैं, जबकि हमें पता है कि ये जरूरी है, तो फिर तो अपने आप को धोखा देने वाली बात हो गई। तो बात यह है कि जो बीच बीच में मैं आपसे प्रश्न पूछता हूँ ये आप ही के लिए होते हैं कि आप थोड़ा सा अपने दिमाग पे जोर डालो और आपको ये पता चले कि मुझे ये चीजें पता है या नहीं पता है। क्वेश्चन सुनने से आपको लगेगा पढ़ तो चुका हूं, लेकिन उससे मतलब नहीं है, उससे काम नहीं चलेगा, उत्तर आना चाहिए। सिलेक्शन उत्तर आने से होगा, ज्ञानी बनने से नहीं होगा। हमें सिलेक्शन लेना है, ज्ञानी बाबा नहीं बनना। तो आप जो मैं बीच में प्रश्न पूछता हूं अगर उत्तर आते हैं तो कमेंट बॉक्स में टाइप करा करो, क्योंकि लिखने से भी आपको चीजें ज्यादा समय तक याद रहती है, बोलने से, लिखने से मैं आपको बता चुका हूं कई बार। और जिन स्टूडेंट को मेरा क्वेश्चन पूछना अच्छा नहीं लगता तो आप मत लिखा करो, मत बोला करो, बाकियों को तो करने दो। अगला प्रश्न देखते हैं।
और हाँ, वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और अपने दोस्तों के साथ ये स्टडी ग्रुप में शेयर ज़रूर करा करें आप लोग। और वो स्टूडेंट जो वीडियो को दिन में या शाम को देखते, मॉर्निंग में नहीं देखते, तो प्लीज़ एक बार वीडियो को मॉर्निंग में चला के रख दिया करें, म्यूट करके, आवाज़ को कम करके, तो कम से कम आप ही का व्यू दो बार काउंट हो जाएगा। एक तो मॉर्निंग में चला के रख दोगे और एक शाम को या दिन में जब भी आप देखते हो तो, क्योंकि वैसे ही हमारे व्यूज़ आते नहीं है, तो इतनी सी हेल्प आपकी हो जाएगी तो मुझे भी अच्छा लगेगा। कंटिन्यू रखने में मुझे भी मज़ा आएगा कि चलो नए स्टूडेंट नहीं जुड़ पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उनसे ही थोड़ी हेल्प हो रही है। तो इस प्रश्न में पूछ रहे अभी हाल में विश्व शांति पुरस्कार 2023, वर्ल्ड पीस प्राइज 2023 को किसने जीता? तो आंसर होगा नरगिस मोहम्मद हसन जई ने जीता है। ये अफगानिस्तान की महिला है और कहाँ पे मिला इनको ये पुरस्कार? स्वीडन में। 2023 का वर्ल्ड पीस प्राइज मिला था। अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल होती है। अब आप मुझे बताओ नोबेल पीस प्राइज किसे मिला था 2023 का? और आपने नोबेल पीस प्राइज वाला ट्रिकी वाला वीडियो देखा होगा, वहां पे भी ये प्रश्न मैंने आपको करवाया था, क्योंकि ढंग से नहीं पढ़ोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं सच बता रहा हूं आपको, अगर यही प्रश्न एग्जाम में आ जाए और विश्व शांति पुरस्कार 2023 किसने जीता, तो एक तो ये आंसर वाला ऑप्शन में रख दें और नोबेल पीस प्राइज वाला रख दें, तो ज्यादातर स्टूडेंट नोबेल प्राइज वाला ही इसे टिक करके आएंगे, वो ध्यान से पढ़ेंगे ही नहीं, वो देखेंगे शांति पुरस्कार, शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला। लेकिन आप ऐसी गलती नहीं करोगे क्योंकि आपने अच्छे से पढ़ा है। अगला प्रश्न क्या है कि अभी 1 सितंबर 2023 को भारत का नया युद्धपोत जिसका नाम है महेंद्र गिरी कहां से लॉन्च किया गया था? मुंबई से। किसने लॉन्च किया था? तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप धनखड़ जी, उनकी जो धर्मपत्नी है वाइफ सुदेश धनखड़, उन्होंने इसको लॉन्च किया था। कहां से? मुंबई से। और ये प्रोजेक्ट 17A का सातवां और अंतिम स्टील्थ फ्रेगेट जहाज है। किसने बनाया था? Mazagon dock ship builders limited Mumbai ने। और मैं आपको याद दिला दूं कि अभी अगस्त के महीने में ही हमारी जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने प्रोजेक्ट 17A के छठवें युद्धपोत को लॉन्च किया था, उसका नाम विंध्यगिरी था। और इसी प्रोजेक्ट का जो पहला युद्धपोत था वो 2019 में आया था, उसका नाम नीलगिरी था। तो पहला वाला नीलगिरी या आखिरी वाला यानी कि सातवां महेंद्रगिरी और छठवां वाला विंध्यगिरी था। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ क्या है प्रश्न। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि प्रेस सूचना ब्यूरो, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक कौन बने? तो मनीष देसाई बने थे। प्रधान महानिदेशक यानी कि इंग्लिश में बोलोगे तो प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल। इन्होंने राजेश मल्होत्रा का स्थान लिया था। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की बात करें, स्थापना 1919 में हुई थी जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और किसकी स्थापना हुई थी 1919 में ही? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की भी। और इसके पहले भारतीय अध्यक्ष थे जे नटराजन। ऑप्शन में देखो, रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ का नाम अभी नहीं बनी है, जो पहली महिला है वो Jaya Verma Sinha. Prakash Srivastava national green tribunal के नए अध्यक्ष बने थे और राकेश पाल भारतीय तटरक्षक बल के डायरेक्टर जनरल बने थे 25वें नंबर के।
तो ये थी आज की आपकी Current Affairs की रिवीजन वाली क्लास। कैसी लगी आपको क्लास कमेंट करके ज़रूर बताओ। क्या स्कोर रहा आपका और क्या ये क्लास आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई? क्या इससे आपको मदद मिलेगी आपकी पढ़ाई में चीज़ों को याद रखने में? और अगर आप चाहते हो इसे हम कंटिन्यू रखें या नंबर ऑफ क्वेश्चन और भी ज़्यादा बढ़ाएं, तो इसमें आपको भी सपोर्ट करना पड़ेगा, आपकी भी मदद लगेगी। इसे अपने दोस्तों के साथ में आपको शेयर करना पड़ेगा। जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स जुड़ेंगे मुझे भी इसमें समय देने पे और काम करने में मज़ा आएगा। अब बस आपको क्या करना है, अपने दोस्तों के साथ में जो भी आपका स्टडी ग्रुप है व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे इसे एक बार शेयर कर देना। डेली मैं वीडियो लेकर के आऊँगा ये Current Affairs का रिवीजन वाला, डेली आपको शेयर करना है। बाकी क्विज भी आप लगाते रहें आपकी Crack EXAM application में, हर तरह की वहाँ आपको क्विज मिलेगी, स्टैटिक भी, Current Affairs वाले भी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो बस आज के लिए thank you.